वेल्कम गाइज इस वीडियो में हम देखेंगे कि दसल मिना 36 में कौन सी बड़ी शॉकिंग चीज़े हो सकती है तो यह वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होगी तो इस वीडियो को लाश्ट टक देखेना तो इस साल के दसल मिना 36 में ब्रॉक लेशनल वरसे ड्रू मैंक जीर सकते हैं पर ऐसा ही सेम हुआ था रसल मिना 34 में उस मैच में ब्रॉक लेशनल वर्सेस रोमा निन का मैच था और सभी को लग रहा था कि रोमा निन इस मैच में डेफिनेटली जीच जाएंगे पर ऐसा हुआ नहीं वेस मिकमैन ने लास्ट मुमेंट पे यह रिजट बद बदल दे और डब डबली चैंपियन ब्रॉक लेशनल फीर से हमें दिखे तो यह बड़ी शॉकिंग मुमेंट हो सकती है रसल मिना 36 में नेक्स शॉकिंग मुमेंट डबल डबली उनिवेसल चैंपियंशिप के लिए गोल्डबर्ग वसिस रोमा निन का मैच होने वाला है और इस मैच में ज्यादा चांसे रोमर निन के जीतने के है रोमर निन जीत जाएंगे तब ही उनको इंटरप कर सकते है दर राउक यह और उनको रसल मिना 37 के लिए उसी वक्त उनकी फ्यूड की शुरूबात हो सकती है रसल मिना 37 के लिए यह बड़ी शॉकिंग मुमेंट हमें 36 के लिए दिख सकती है नेक शॉकिंग मुमेंट डबुडबी सूपर शोडाउन 2020 में हमें एज श्टाइल वसेज दा अंडेटेकर का मैच देखने को मिला था इस मैच में दा अंडेटेकर की जीत हुई थी तो इस साल हमें रसल में 36 के लिए एज शॉकिंग चीज हो सकती है कि दा एज श्टाइल अंडेटेकर को हरा दे वो जीत जाए इस मैच में तो यह बड़ी शॉकिंग चीज हो सकती है रसल में 36 के लिए नेक्स शॉकिंग मुमेंट इस साल की वुमेंस रॉयल रंबल शालड़ फ्लेयर ने जीत के एनेक्स्टी वुमेंच चैंपियन रिया रिप 36 के लिए कनफर्म हुआ एक बड़ी शॉकिंग चीज हमें देखने को मिल सकते है रसल में 36 में कि शालड़ फ्लेयर इस मैच में जी जाए वो चली जाए एनेक्स टी में यह बड़ी शॉकिंग चीज हमें रसल में 36 में देखने को मिल सकती है तो यह वीडियो आपको कैसा बुलना और हमारे चैनल को सबस्क्राइब भी करना तब तब के लिए बाइबाए